भारत और आश्टेलिया के बीच चोथा T20 मुकाबला राइपुर में सुक्रबार को खेला जाएगा इस मैच को लेकर एक बड़ा अपडेक हम आपके लिए यहां लेकर आये हैं TCA T20 में अकेले अपने दम पर आश्टेलिया को जिताने वाले गलेन मैक्सवेल चोथे T20 के पलेइंग 11 में नजर नहीं आएंगे पहले T20 में आश्टेलिया की तरफ से सतक लगाने वाले जोस इंग्लिज भी चौथे T20 में आश्टेलिया के पलेइंग 11 में सामिल नहीं होंगे इनके अलाबे आश्टीव अस्मित, मारकस अस्टोनिस, सीन एवाट और एडम जंपा जैसे आश्टार खिलारी भी चौथे T20 में आश्टेलिया के तरफ से पलेइंग 11 में सामिल नहीं होंगे क्योंकि इन सभी खिलारियों को चौथे और पांचमें T20 में आराम दिया गया है वहीं अगर हम भारत की बात करें तो भारतिये पलेइंग 11 में भी दो बातपुर्ण बदलाव होने की संभावना है दरसल चौथे T20 में CSIR तीम से जुर जाएंगे और CSIR के आते ही पलेइंग 11 से तिलक बर्मा की छुट्टी हो जाएगी और CSIR उप कफ्तान के रूप में पलेइंग 11 में सामिल होंगे वहीं चौथे T20 में भारत के पलेइंग 11 में एक और बड़ा बदलाव आपको दिख सकता है परसिद किसना की जगा मुकेश कुमार की चौथे T20 में नजर आ सकते ही